आपका तो पूर्ण बहुमत है, कौन आपको लगता है भाजपा आपको तोड़ पाएगी पंजाब में?
ऑपरेशन
ड्रामा थिएट्रिक्स कहते हैं।
इसी में एक सवाल जोड़ रही हूँ, एक सवाल जोड़ रही हूँ। महाराष्ट्र कोट करते हैं, गोवा कोट, कोट करते हैं, नाखून उनका कटा शहीद आप बनना चाह रहे हैं, मतलब नाखून कटा के भी शहीद नहीं बन रहे हैं। अरे कोई विधायक आपका गया हो, कुछ डायरेक्ट हो, मतलब ऐसा लग रहा है ना कि आप लोग विक्टिम कार्ड खेलना चाह रहे हैं BJP को बदनाम करने के लिए कि इनका ऑपरेशन लोटस चल रहा है।
देखिए देखिए प्रमाण जो हमारे ऊपर हमले हुए ऑपरेशन लोटस के, उसके प्रमाण हमने पुलिस को दे दिए, और बाकी ऑपरेशन लोटस के प्रमाण तो देश के सामने लगातार सरकारें गिराई जा रही हैं।
प्रमाण कहाँ है सर?
मुझे बताया जा रहा है कि पिछले सात साल में शायद ढाई सौ से ज्यादा एमपी एमएलए भाजपा ने खरीदे हैं। भारतीय जनता पार्टी के पास इतना पैसा कहां से आता है? अगर एक विधायक को ये बीस से पच्चीस करोड़ रुपए देने की बात करते हैं तो आप सोचिए कितने हजारों करोड़ रुपए इनके पास हैं। ये पैसे रखे कहां हैं? और इन पैसों पे मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट नहीं लगता, इन पैसों पे सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स को ये पैसे नजर नहीं आते हैं। इन पर क्यों नहीं कार्रवाई होती? कार्रवाई सिर्फ आम आदमी पार्टी पर होती है या विपक्ष के लोगों पर होती है। वही मुकुल रॉय, वही नारायण राणे, वही हिमंत बिस्व शर्मा, वही शुभेंदु अधिकारी जब विपक्ष की पार्टियों में होते हैं तो भाजपा उन पे भ्रष्टाचार के आरोप लगाती है। वो जब भाजपा में आ जाते हैं तो कहते हैं नहीं नहीं ये तो पाक साफ है, उनकी सारी कार्रवाइयां रुक जाती हैं। तो इस देश में एजेंसियों का दुरुपयोग कर कर पैसे और बोलियां लगाकर एक मंडी में जिस प्रकार से चीजें खरीदी जाती हैं, विधायक खरीदी जा रहे हैं, और भारतीय जनता पार्टी जब सरकारें गिराती हैं तो कुछ लोग कहते हैं कि ये बहुत बड़े चाणक्य हैं, बहुत बड़ी चाणक्य नीति का प्रदर्शन कर रहे हैं।
अरे उनके उनके नेता खुद ही छोड़कर जाते हैं तो फिर सारा का सारा दोष इन पे कैसे मर सकते हैं?
ऐसी पार्टियों को
एकनाथ शिंदे उद्धव ठाकरे को छोड़ के गए।
आपने सही कहा।
आप आठ विधायक जो गए उसमें आप सोचिए दिगंबर कामत है, माइकल लोबो है जो कि लीडर ऑफ ऑपोजिशन थे, ऐसे नेता जो अब राहुल गांधी के नेतृत्व में भरोसा नहीं कर रहे हैं वो जा रहे हैं, तो कैसे BJP करा रही है?
अब मैं आपसे सहमत हूं, मैं आपके इस लॉजिक से बिल्कुल सहमत हूं। ये पार्टियों को अपने आप भी सोचना होगा कि कैसे अपने परिवार को एकजुट रखें। अरविंद kejriwal जी का परिवार तो एकजुट है, लेकिन इन लोगों को सोचना होगा। और शायद कांग्रेस जिस प्रकार से बूढ़ी होती जा रही है, अपनी भाजपा से लड़ाई लड़ने की शक्ति और जो ताकत है उसे हारती जा रही है, शायद इस वजह से कांग्रेस के लोग उन्हें छोड़ रहे हैं।
तो जहां जहां वो शक्ति खो रहे हैं वहां वहां आम आदमी पार्टी आएगी। Gujarat पे आप लोगों ने बड़ा दांव लगाया, पर यह बताइए जिससे शुरुआत हमने की थी Gujarat से, वहां आपके नेता खड़े होकर बोल रहे हैं कि आईएएस आईपीएस भी शराब पीते हैं, शराब तो बड़ी अच्छी चीज है।
માત્ર ગુજરાતમાં સાડા છ કરોડની વસ્તી છે, એમાં જ દારૂબંધી છે, એટલે સાબિત થઈ જાય છે કે દારૂ ખરાબ નથી, દારૂ ખરાબ નથી, પણ દારૂ આપણને પી જાય છે. આપણે દારૂને પીવાનો છે મિત્રો. જે આપણે દારૂ પીએ ને તો દારૂ ખરાબ નથી, પણ દારૂ આપણને પી જાય છે. આટલો જ પ્રોબ્લેમ છે. બાકી તાકાત હોય તો દારૂ પીઓ.
देखिए, Gujarat की जहां तक बात है, मेरी पार्टी ने मुझे गुज-, Gujarat का सह प्रभार भी सौंपा है। Gujarat में पिछले सत्ताईस साल से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। सत्ताईस साल से लोग ऊब गए हैं भाजपा से, भाजपा के शासन से। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं। मैं युवा हूं, युवा पीढ़ी से ताल्लुक रखता हूं। एक पच्चीस साल का मतदाता Gujarat का जिसने 25 साल Gujarat में बिताए, उसने भाजपा की सरकार के अलावा तो कोई और सरकार ही नहीं देखी, क्योंकि 27 साल से भाजपा का शासन है। वो भी बदलाव देखना चाहता है। Gujarat के मतदाता के मन में तीन बिंदु हैं इस समय। पहली बिंदु बदलाव, दूसरी बिंदु बदलाव और तीसरी बिंदु बदलाव। बदलाव बदलाव और बदलाव का ही चुनाव है, लेकिन वो बदलाव कांग्रेस नहीं दे पा रही। जो कांग्रेस 27 साल भाजपा को नहीं हरा पाई, अब क्या हराएगी? इसीलिए लोग आज आम आदमी पार्टी को एक ऊर्जा के तौर पे, एक नई राजनीतिक शक्ति के तौर पे Gujarat में आजमाना चाहते हैं।
बट राघव जी बात सुनिए ना, आप कह रहे हैं कि जो मतदाता है Gujarat का उसके तीन बिंदु हैं। मुझे बताइए जो हिमाचल का मतदाता है वो कहाँ रह गया? क्योंकि जो ए टीम थी पंजाब की, आपकी थी, पाठक साहब की थी, संदीप पाठक को चार्ज दिया गया Gujarat का, आपको कर दिया, उनके साथ आपको इंचार्ज हैं, जो एक विनिंग कॉम्बिनेशन माना जाता था पंजाब का, तो बेस्ट टीम लगा दी पंजाब में। अरविंद kejriwal हर तीसरे दिन Gujarat में होते हैं। आठवां आठ दिन की, मैं अगर गलत नहीं हूं, आठ दिन की पदयात्रा पे निकले हैं दिल्ली के उप मुख्यमंत्री manish sisodia Gujarat में। अब इसमें हिमाचल छोड़ दिया क्या? क्योंकि हिमाचल के जो मतदाता हैं उनका बिंदु तो बिंदु रह गया कि भाई आप तो हमारे यहाँ लड़ने आए थे और आप कहाँ हैं अभी, छोड़ दिया हिमाचल।
नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, पार्टी जिम्मेदारी लगाती है नेताओं की कि कौन से सूबे में जाकर, कौन से राज्य के कौन से इलाके में जाकर आपको कैंपेन करना है। हमारे पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान साहब हफ्ते में एक या दो दिन हिमाचल में बिताते हैं। जब काम से फ्री हो जाते हैं तो हिमाचल में जाकर सभाएं करते हैं, लोगों से मिलते हैं, पार्टी के लिए वोट मांगते हैं। manish sisodia जी कितनी बार हिमाचल गए पिछले एक महीने में, अनगिनत बार गए। ऐसा नहीं है,
Raghav Chadha ने गेम बदल दी पंजाब की, कहा जाता है, और सही कहा जाता है कि Raghav Chadha ने गेम बदल दी पंजाब की, Raghav Chadha हिमाचल नहीं जाएँगे।
नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं है। एक तो पहली बात मैं आपको बताऊं, कोई व्यक्ति विशेष किसी एक राज, राज्य की राजनीति नहीं बदल सकता या एक, एक सरकार का तख्ता पलट नहीं कर सकता। ये कलेक्टिव एफर्ट होता है, इसमें सारे लोग साथ आते हैं। और इस पार्टी के, हमारी पार्टी के चीफ आर्किटेक्ट जो हैं इलेक्शन स्ट्रेटेजी के, रणनीति के, वो अरविंद kejriwal जी हैं। हम लोग मिलकर उसे इंप्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं। हिमाचल का जिम्मा मुझे नहीं दिया गया, मुझे मेरी पार्टी ने Gujarat का जिम्मा दिया है, तो मैं Gujarat जाऊंगा। हिमाचल में और लोगों की जिम्मेदारियां लगी हुई हैं। हमारे दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री को हिमाचल का प्रभारी बनाया था। हिमाचल में आम आदमी पार्टी रफ्तार से आगे बढ़ रही थी, आज भी बढ़ रही है, लेकिन एक बेहतरीन रफ्तार से आगे बढ़ रही थी। शायद इसी से घबराकर, डरकर, नहीं नहीं मैं मैं बता रहा हूं, मैं, मैं फिनिश कर रहा हूं।
तो थी तो kejriwal जी अभी जी
शायद इसी को देखकर भाजपा ने हमारे उस हिमाचल के प्रभारी दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री को जेल में डाल दिया।
बदलाव बदलाव बदलाव, जल्दी से।
पिछले कई महीनों से वो जेल में है। और जब अब आज की बात आप सुने, हम लोग कोर्ट में बेल की याचिका लगाते हैं कि इतने महीनों से क्यों उन्हें बंद किया हुआ है।
ये तो कोर्ट से बेल क्यों नहीं मिल पा रही अगर उन्होंने गलत डाला है तो? हम्म हम्म
कोर्ट भारतीय जनता पार्टी की सरकार के वकील से कहता सबूत लाओ, नहीं तो हम इन्हें छोड़ देते हैं, राहत दे देते हैं, बेल पे छोड़ देते हैं। दस हेयरिंग से वो सबूत नहीं दे पा रहे हैं। और जब सबूत नहीं दे पाए, जब सबूत नहीं दे पाए तो आज भाजपा ने एक याचिका उस कोर्ट में दायर करी कि जज बदलना है हमें, जज हमसे सबूत मांग रहा है, हमें जज नहीं पसंद।
पर आप लोग मिलने भी नहीं जा रहे, सत्येंद्र जैन से बताया जा रहा है। सर ये सब तो दाएँ बाएँ होता रहेगा, बेल मिल जाएगी ना।
ये वास्तविकता है।
अगर कोई व्यक्ति निर्दोष है कम से कम कोर्ट तो मेरिट देगा। अनेकों लोगों को बेल मिल रहा है, कई सारे केसेस हैं जो BJP की तरफ से डाले गए लेकिन उन लोगों को फिर बेल मिल गई। आप सत्येंद्र जैन को नहीं दिला पा रहे, इंटरेस्टेड ही नहीं है, क्या कहते हैं आप, कोई उनसे मिलने भी नहीं चाहता है।
ये <laughs> ये आ, आम आदमी पार्टी के हेल्थ मॉडल के जनक हैं सत्येंद्र जैन साहब, हमारी पार्टी का अभिन्न अंग है, हम सबके एक बड़े इस्टेब्लिश सीनियर लीडर हैं हमारी पार्टी के। और मैं साफ तौर पे इस चीज का खंडन करना चाहूंगा जिस प्रकार से भाजपा फर्जी मुकदमों में उन्हें फंसाकर इतने महीनों से, इतने हफ्तों से जेल में उन्होंने बंद किया हुआ है। और आज जब हम बेल के लिए एप्लीकेशंस कोर्ट में मूव करते हैं तो भाजपा कहती है हमें जज नहीं पसंद, हमें फैक्ट्स नहीं पसंद, हमें एविडेंस नहीं पसंद।
ठीक है, एक अगले अगले इशू पर आते हैं, एक अगले इशू पर आते हैं।
शायद हम हाई कोर्ट जा रहे हैं, हम सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में न्याय मिलेगा।
आपने कहा था बदलाव बदलाव बदलाव, तीन पॉइंट्स कहा था जिसकी वजह से आप लोग जीते। मैं कहती हूँ रेवड़ी रेवड़ी बदलाव, रेवड़ी। और बिजली ले लीजिए मुफ्त, पानी ले लीजिए मुफ्त जी। और उसके बाद क्या होता है, आपको चाहिए रेवेन्यू, फिर आपको शराब नीति ट्वीक करनी पड़ती है। यही वजह तो नहीं है कि आपके विधायक वहां समझा रहे हैं कि शराब बुरी चीज नहीं है, क्योंकि अगर आपको मुफ्त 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 देना होगा तो रेवेन्यू तो चाहिए ना, और शराब एक बहुत बड़ा रेवेन्यू सोर्स है। ईमानदार जवाब दीजिएगा राघव जी।
मैं इस पूरी रेवड़ी की बात पर आपको बस इतना ही कहना चाहूंगा कि एक तरफ अरविंद kejriwal जी की रेवड़ियां हैं और एक तरफ भारतीय जनता पार्टी की रेवड़ियां हैं। अरविंद kejriwal जी की रेवड़ी या इसे एक सोशल सिक्योरिटी नेट कहें, वो ये कहता है कि एक सामान्य सम्मानजनक जीवन जीने के लिए एक शख्स को जितनी बिजली चाहिए, जितना पानी चाहिए, 300 यूनिट बिजली महीने की, 20,000 लीटर पानी एक परिवार को, अच्छी शिक्षा, मुफ्त इलाज, ये एक राज्य की, एक कल्याणकारी राज्य, एक वेलफेयर स्टेट की जिम्मेदारी होती है अपने नागरिकों को देना, वो हम देना चाहते हैं। ये हमारी रेवड़ी है। दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी की रेवड़ी है जिसने 10 लाख करोड़ का कॉर्पोरेट टैक्स वेवर बड़े बड़े उद्योगपतियों को दे दिया, जिन्होंने 15 लाख करोड़ का कर्जा उद्योगपतियों का माफ कर दिया। अब जनता के सामने जाकर हम कहना चाहते हैं हमारी रेवड़ी पसंद है तो हमारा हाथ थाम लीजिए, भाजपा की कॉर्पोरेट टैक्स वेवर की रेवड़ी पसंद है तो उनका हाथ थाम लीजिए।
रेवेन्यू, शराब जरूरी है कमाई के लिए राज्य के।
रेवेन्यू पे मैं आ रहा हूं, मैं देखिए, एक राज्य के कमाई के कई सारे सोर्सेज ऑफ इनकम होते हैं, शेयर इन सेंट्रल टैक्सेस होता है, इनकम टैक्स का एक हिस्सा मिलता है, जीएसटी का एक हिस्सा मिलता है, और राज्य सरकार के पास टैक्स कलेक्शन का एक ही जरिया होता है, वो होता है एक्साइज, जो एक्साइज शराब पे भी लगाया जाता है, पेट्रोल, डीजल, अन्य पदार्थों पे लगाया जाता है।
आप बात करते हैं,
तमाम राज्य सरकारें उसमें पॉलिसी बदलती है।
शराबबंदी बंद करने पे सोचेंगे क्या Gujarat में? क्योंकि देखिए सर, कोविड खत्म हुआ, सबसे पहले कहां शराब की दुकानें खुली? दिल्ली में। रेवेन्यू शराब के जरिए जो है उस पर अच्छी नजर रहती है आपकी सरकार की, इसलिए पूछूं क्या ये एक आप लोगों की तरफ से रहेगा?
Gujarat, Gujarat में, Gujarat में सालाना दस हजार करोड़ का नकली शराब का व्यापार होता है।
जमीन तलाशने की कोशिश कर रहे हैं?
Gujarat आज इस समय भारत का ड्रग्स के मामले में एंट्री पॉइंट बन गया। मैं पंजाब से ताल्लुक रखता हूं, कहा जाता है पंजाब में बहुत नशा है। मैं आज अधिकृत तौर पे आपके इस थर्ड डिग्री कार्यक्रम में कहना चाहता हूं, पंजाब के अंदर भारी तादाद में नशा Gujarat के पोर्ट के जरिए से आता है और लगातार हजारों करोड़ के रोजाना ड्रग्स या हफ्ते में कई हजार करोड़ के
तो लीगल कर
तो आपके नेता
ड्रग्स पकड़े जाते हैं।
देंगे Gujarat में,
ये बताएं ना कि अवैध शराब को हम रोक देंगे, ये बोलने की क्या जरूरत है कि शराब को ही वैध कर देंगे वहां पर।
नहीं, एक
अब
करेंगे क्या?
हम मैं पार्टी मैं पार्टी की ओर से औपचारिक तौर पे आपको कहना चाहता हूं, अवैध शराब का व्यापार करने वाले एक एक शख्स को जेल में डालेगी आम आदमी पार्टी Gujarat में सरकार बनाने के बाद।
लोग कहते हैं कि गांधी जी की भूमि है, वहां पर आप लोग शराब का वादा कर रहे हैं।
कई बड़े भाजपा के नेता इस अवैध शराब के व्यापार में शामिल हैं Gujarat में, उन सबको पकड़ के जेल में डालेंगे।
एक अरविंद kejriwal की एक इंटरव्यू का हिस्सा हम चलाना चाहते हैं यहाँ पर, थोड़ी सी थोड़ा स्पष्टीकरण चाहिए, लोग थोड़ा कंफ्यूज्ड हैं।
एक सवाल।
हमें नहीं चाहिए आपकी सिक्योरिटी, आप ले जाइए अपनी सिक्योरिटी, हमें नहीं चाहिए, जबरदस्ती कर रहे हैं आप। आपने ऐसे कैद करके रखा हुआ है हमें, आपने हमें कैद कर,
सर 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 यहाँ से वीआईपी वीआईपी सिक्योरिटी के लिए सर वो कम्युनिकेट हुआ है स्टेट गवर्नमेंट को।
पर मेरे को नहीं चाहिए आपकी सिक्योरिटी, आप जबरदस्ती दे रहे हैं सिक्योरिटी, मुझे नहीं चाहिए आपकी सिक्योरिटी।
हाँ सर, वहाँ से कम्युनिकेट कम्युनिकेट हुआ है सर।
नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री होते हुए अगर दिल्ली के मुख्यमंत्री की सुरक्षा नहीं कर सकते तो इस्तीफा दे दें। नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री होते हुए अगर दिल्ली के मुख्यमंत्री की सुरक्षा नहीं कर सकते तो इस्तीफा दे दें।
अब कंफ्यूजन है, सिक्योरिटी चाहिए नहीं चाहिए, क्या करे सामने वाला?
देखिए, आपको इस पूरे मुख्यमंत्री जी के बयान को सही परिप्रेक्ष्य में देखना होगा। Gujarat में अरविंद kejriwal जी एक ऑटो चालक, एक ऑटो चलाने वाले के घर पे, उसके बुलावे पे, उसके निमंत्रण पे रोटी खाने, खाना खाने गए। जब वो जा रहे थे तो Gujarat की पुलिस ने रोक लिया। शायद भाजपा की पुलिस को लगा कि पूरा ऑटो वालों का जो वोट बैंक है वो भाजपा से खिसक के आम आदमी पार्टी के पास चला जाएगा, क्योंकि आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में भी ऑटो चालकों का दिल जीता। कोविड नाइनटीन महामारी के दौरान पांच पांच हजार रुपए दो बार ऑटो वालों की जेब में डाले, क्योंकि ना कोई सवारी थी ना कोई आमदनी थी। आम आदमी पार्टी उनका ख्याल रखती है, कहीं Gujarat में भी ऑटो वाले आम आदमी पार्टी के साथ ना हो जाए, हमें रोक दिया।
सीएम को सिक्योरिटी मिलेगी ना?
बात सिक्योरिटी की ही नहीं है, बात पुलिस का इस्तेमाल कर, करके एक लोकतांत्रिक ढंग से चुन।